उत्रपरदेश के लखनओं के चिनहट इलाखे में एक प्लास्टिक गोदाम में संदिख्ध परिस्तितियों में आग लग गई देखते ही देखते आग ने भिशन रूप धारन कर लिया आलम यह रहा कि चार घंटों की कड़ी मशकत के बाद दंकल वी भाग की साथ गाड़ियों ने आग पर काबू पाया यहां बताया जा रहा है कि आग लगने से लाखों रुपय का नुकसान हुआ है आपको बता दे कि यह पूरा मामला चिनहर ठाना शेतर के मटियारी गाउं का है यहां अब्दुल कलाम नाम के व्यक्ति का तीन शेड के बने गोदाम में पांच सालों से कारूबार चल रहा था शुकरवार अचानक गोदाम में आग लग गई आग लगने की घटना से इलाके में अफरा तफरी मच गई सुचना मिलते ही दंकल की साथ गाड़ियां मोके पर पहुची कडी मशक्खत के बाद आग पर काभू पाया गया ऐसे ही लेटेस को बरे पाने के लिए बेल आइकन को प्लिक करें हमारी चैनल को लाइफ, शेर और सब्सक्राइब करें धन्यवार अपर्फेक्ट वेन्यव वेडिंग, लाँचिंग, पार्टी राजगराना एंजोती गाडन अजबी बैंक्वेट्स एंटरप्राइब